हेलो बच्चों, welcome back to PhysicsWallah। तो बेटा आज हम शुरू करने जा रहे हैं इस पूरे class 8 का बायो की पहला chapter, that is crop production and management. बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि ma'am crop production and management को पहले क्यों नहीं किया। वेल, बेटा पहले हमने थोड़ा सा ऑपरेशनल प्रॉब्लम हो गई थी, तो हमने सोचा कि क्यों ना crop production and management को हम बीच से शुरू करें। तो इसीलिए आज हम शुरू करने जा रहे हैं crop production and management. और बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सेल के ऊपर भी उनको बहुत ही जल्द वन शॉट वीडियो चाहिए। तो बेटा बिल्कुल आज क्रॉप हो गया है, अब इसके बाद नेक्स्ट बारी सेल की ही आएगी। तो आइए थोड़ा सा हम ओवरव्यू देखते हैं कि आज के इस लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो बेटा सबसे पहले हम देखेंगे different modes of nutrition in organism. Organism के लिए बेटा न्यूट्रिएंट्स बहुत जरूरी है। कोई अगर जिंदा है उसको एनर्जी चाहिए, और ये बेटा एनर्जी कहाँ से मिलती है? न्यूट्रिएंट से। लेकिन जितने अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके उतने ही अलग-अलग बेटा नखरे होते हैं न्यूट्रिशन के। तो हम देखेंगे कितने टाइप ऑफ न्यूट्रिशन होते हैं। Next we are going to study what are crops. क्या सारे प्लांट क्रॉप्स कहलाते हैं? अगर नहीं कहलाते हैं तो क्रॉप्स हम किन को कहते हैं? नेक्स्ट हम देखेंगे बेटा कि आखिर, आखिर Crop Production होती कैसे है? क्या इसकी भी कोई पैटर्न है या हमारा जैसे मन चाहे हम वैसे ही क्रॉप की प्रोडक्शन कर सकते हैं? तो आइए फटाफट से शुरू करते हैं with the first and the very first point of this chapter, that is mode of nutrition. तो सबसे पहले देखो बेटा, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म कोई भी हो, दे नीड न्यूट्रिएंट्स। उनको न्यूट्रिएंट्स की जरूरत पड़ती है। Why? Why every organism need nutrients? क्योंकि बेटा उनको जिंदा रहना है फॉर प्रॉपर बॉडी फंक्शनिंग। अगर हम बात करें बेटा न्यूट्रिएंट्स की जरूरत क्यों पड़ती है? फॉर प्रॉपर बॉडी फंक्शनिंग, है ना। और we can say for energy. हम बेटा न्यूट्रिशन नहीं, हम न्यूट्रिएंट्स नहीं खाएँगे, हम खाना नहीं खाएँगे तो हमको एनर्जी नहीं मिलेगी। तो इसीलिए न्यूट्रिशन बहुत ज़रूरी है for each and every organism. लेकिन अभी अभी मैंने बोला था कि सबके मोड्स अलग-अलग होते हैं, सबके अलग-अलग नखरे होते हैं। जैसे कि कुछ ऑर्गेनिजम्स बेटा वो क्या करते हैं, वो खुद अपना खाना प्रिपेयर करते हैं। हम भी अपना खाना खुद प्रिपेयर करते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा सकती हूँ, अभी अभी मैंने कॉफी पी है, ये मैंने खुद बनाया है, ठीक है। लेकिन क्या बेटा मैं ऑटोट्रॉफ हूँ? कॉफी तो मैंने खुद बनाई है, तो क्या मैं ऑटोट्रॉफ हूँ? The answer is no. कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जैसे कि प्लांट्स बेटा, जो खुद अपना खाना प्रिपेयर करते हैं, बनाते हैं, लेकिन, लेकिन यूजिंग इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, जो हम नहीं कर सकते, वैसे ऑर्गेनिजम्स को हम कहते हैं ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म। दैट मीन्स हमारा पहला ग्रुप क्या होगा बेटा? ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, ठीक है। पहला ग्रुप हो गया ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। इसमें क्या होगा? ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन वाले ऑर्गेनिज्म जो है, they can prepare their own food, ठीक है, they can prepare their own food from where? From बेटा इनऑर्गेनिक सोर्सेस। मेरी जो ये कॉफी है ये इनऑर्गेनिक सोर्स नहीं है, लेकिन ये क्या कर सकते हैं? इनऑर्गेनिक सोर्सेस से अपना खाना खुद प्रिपेयर कर सकते हैं, जैसे कि ग्रीन प्लांट्स, ठीक है। Green plants are the example of autotrophs. और सिर्फ ग्रीन प्लांट्स ही नहीं बेटा, कुछ बैक्टीरियाज भी होते हैं जो हमारे फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। सारे बैक्टीरिया नहीं, कुछ बैक्टीरिया, ठीक है, कुछ बैक्टीरिया होते हैं। इसके अलावा बेटा कुछ बैक्टीरिया ऐसे भी होते हैं जो फोटोसिंथेसिस नहीं करते, वो सन के एनर्जी को नहीं यूज करते खाना बनाने के लिए, वो केमिकल एनर्जी को यूज करते हैं, लेकिन वो भी खुद अपना खाना प्रिपेयर करते हैं। तो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन क्या होता है? ऐसे ऑर्गेनिज्म जो खुद अपना खाना प्रिपेयर करते हैं फ्रॉम इनऑर्गेनिक सोर्सेस। हम नहीं, हम क्या करते हैं बेटा, हम बनी बनाए चीज को सीधा निगल जाते हैं। हम तो खाने में बिल्कुल उस्ताद है, आपका नहीं पता, मैं तो बिल्कुल उस्ताद हूं, मुझे खा के बहुत अच्छा लगता है। So we all are heterotroph. हम क्या है बेटा? हम हैं हेटेरोट्रॉफ। अब ये हेटेरोट्रॉफ क्या होता है? हेटेरोट्रॉफ जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, they can not prepare their own food. याद रखिए, ये अपनी फूड खुद इनऑर्गेनिक सोर्सेस से प्रिपेयर नहीं कर पाते, they can not prepare own food. और ये जो हमारे हेटेरोट्रॉफ्स है, दे आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन ऑटोट्रॉफ। हम माने या ना माने, हम डायरेक्टली इनडायरेक्टली प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट है for oxygen, for food, for energy. तो ऑल हेटेरोट्रॉफ्स, जितने भी हेटेरोट्रॉफ्स है, Every one of them are dependent on the autotroph और प्लांट्स। अब बेटा हेटेरोट्रॉफ्स के अंदर भी बहुत सारे डिवीजन हैं। हेटेरोट्रॉफ्स के अंदर भी आपको बहुत सारे छोटे-छोटे ग्रुप्स मिलेंगे जिसकी अलग-अलग Mode of Nutrition है। जैसे कि, जैसे कि अगर एक एग्जांपल मैं आपको दूं, वन ग्रुप इज पैरासाइट। ये पैरासाइट क्या करते हैं बेटा, ये दूसरों के बॉडी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, उनसे न्यूट्रिशन निकालते हैं और खुद मजे से रहते हैं। जैसे कि आपको मैं एक बहुत कॉमन एग्जांपल दे सकती हूँ, स्पेशली क्लास 6 7 8 की लड़कियां, लड़कियों में ज़्यादा होता है ये, ठीक है। लड़कियां मुझे गाली दे रही होगी कि मैम आप हमें ब्लेम कर रहे हो, लेकिन हाँ होता है। जस्ट बिकॉज लड़कियों के लंबे लंबे बाल होते हैं, 6 7 8 स्पेशली, या बच्चे स्पेशली जितने भी बच्चे हैं उनके सर पे बेटा जुए हो जाते हैं। अगर आपने कभी नोटिस किया होगा तो वो जुए जो होते हैं, those are what, those are parasites, वो आपके बालों में प्रेजेंट होंगे, ठीक है। आपके स्कैल्प से बेटा खून सक करके वो आपसे न्यूट्रिशन ड्रॉ करेंगे और वो अपना मस्त आपके बालों के साथ क्या करेंगे, हाइड एंड सीक खेलते रहेंगे, है ना, और वही रिप्रोडक्शन करेंगे, वही अपना घर बसा लेंगे। तो इस टाइप के ऑर्गेनिज्म जो दूसरों के बॉडी से न्यूट्रिशन को सक करता है या दूसरों के बॉडी से बेटा न्यूट्रिशन ड्रॉ करता है, ठीक है, it draws nutrition from host. ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम क्या कहते हैं बेटा, हम उनको कहते हैं पैरासाइट्स। नेचर में बहुत सारे एग्जाम्पल है, सिर्फ जुए नहीं, बहुत सारे एग्जाम्पल है पैरासाइट्स के। Next a group can be saprophyte. दूसरा ग्रुप क्या बन सकता है बेटा, सैप्रोफाइट बन सकता है। ये क्या करते हैं, ये वो ऑर्गेनिज्म है जो गंदे गंदे जगहों पर प्रेजेंट होते हैं। फंजाई जैसे कुछ एक ग्रुप होता है, मशरूम बहुत कॉमनली मशरूम के नाम से फेमस है, this is a group called fungi. तो मशरूम्स आप देखोगे बेटा कभी अच्छी जगहों पे नहीं ग्रो करते, they grow on decomposed things, they grow on that things. तो क्यों? क्योंकि उनका Mode of Nutrition क्या है बेटा, सेप्रोफाइटिक है। ये हमेशा ऐसे चीजों पे ग्रो करते हैं जिसके वजह से डिकम्पोजिशन होता है। इसीलिए कभी-कभार ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम स्कैवेंजर्स भी कहते हैं। क्यों बेटा? क्योंकि ये हमारे एनवायरनमेंट को साफ भी करते हैं। आप सोचो अगर पत्ते डिकम्पोज नहीं होते, अगर फूल डिकम्पोज नहीं होता, तो वो जमा होते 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 शायद आज पृथ्वी गंदगी से भर जाती। So this scavengers, this saprophytes were very very essential. तो ये क्या है बेटा, they draws nutrition किससे न्यूट्रिशन ड्रॉ करेंगे बेटा? Draws nutrition from death and decaying matter, ठीक है, डिकेइंग मैटर से ये अपना न्यूट्रिशन ड्रॉ करेंगे। सिमिलरली हेटेरोट्रॉप के अंदर एक ग्रुप है हम। हम ना बेटा पैरासाइट है, हम ना सेप्रोफाइट है। हम क्या है? हमारी जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है it is called holozoic mode of nutrition. हमारी मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है? होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, जिसमें क्या है बेटा, हम चीजें खाते हैं। दैट मीन्स हम क्या करते हैं, सबसे पहले बॉडी के अंदर फूड को, सॉलिड फूड को इंजेस्ट करते हैं, चबाते हैं उसे, फिर बेटा बॉडी के अंदर पेट में, इंटेस्टाइन में उसकी डाइजेशन होती है और उसके बाद क्या होता है बेटा, उसके बाद ये वेस्ट प्रोडक्ट जनरेट होता है जो बॉडी से बाहर निकल जाता है। तो ऐसे मोड ऑफ न्यूट्रिशन जिसमें एक ऑर्गेनिज्म सॉलिड फूड खाकर तीन अलग-अलग प्रोसेसेस से गुजरता है, दैट मीन्स इंजेशन, खाना, डाइजेशन, ब्रेक होना, इजेशन, बॉडी से बाहर निकलना, तीन चीजें, तीन प्रोसेस जिस भी ऑर्गेनिज्म में इन्वॉल्व होता है, those organism, those heterotrophs have holozoic mode of nutrition. तो यहां आप देख सकते हो different modes of nutrition present in living organism. अब सीधा हम आते हैं हमारे इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, दैट इज एग्रीकल्चर। क्योंकि क्रॉप के बारे में हम पढ़ेंगे और एग्रीकल्चर के बारे में नहीं पढ़ेंगे, ये तो ऐसा हो गया कि हमको आलू की सब्जी खानी है बिना आलू के, ऐसा हो ही नहीं सकता। सो सबसे पहले हमें समझना है what do you mean by agriculture. So बेटा एग्रीकल्चर है क्या? Agriculture is the branch of, और agriculture is a branch that deals with what? Agriculture is a branch beta that deals with cultivation of crop, cultivation of culture of animals. ठीक है, एग्रीकल्चर एक ऐसा ब्रांच है जिसमें हम क्या सीखते हैं कि किसी एक चीज को हम कैसे ग्रो करें। अब ग्रो करने को हम अपने गार्डन में भी ग्रो करते हैं, लेकिन एग्रीकल्चर का क्या मतलब है बेटा, हम उसे इकोनॉमिकली यूज करने के लिए कैसे ग्रो कर सकते हैं, ब्रीडिंग के टेक्निक से उसको कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, ये सारे के सारे जो होते हैं branches, they are part of agriculture. So agriculture is a branch that deals with, याद रखिए, that deals with cultivation and culture of plant and animal. ठीक है, it is cultivation and culture of animals. और एग्रीकल्चर के बेटा बहुत सारे, बहुत सारे ब्रांचेस हैं, जैसे कि फ्लावर के लिए ब्रांचेस है फ्लोरिकल्चर, फ्रूट्स के लिए ब्रांचेस है हॉर्टिकल्चर, पानी बेटा एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स के लिए है एक्वाकल्चर, मैराइन एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स के लिए है मैरीकल्चर। बहुत बहुत इसके अंदर बहुत सारे ब्रांचेस है। और जो सिर्फ और सिर्फ, अ, अलग-अलग प्लांट्स को क्रॉस करवाते हैं, उनमें रिप्रोडक्शन करवाते हैं, उसकी एक अलग ब्रांच है called breeding, so hybridization wing. बहुत सारे अलग-अलग ब्रांचेस है एग्रीकल्चर के अंदर। Agriculture is the umbrella term use for culture of crop और एनिमल्स। ठीक है, अब हम देखेंगे व्हाट इज क्रॉप। क्रॉप होता क्या है। अब बेटा रास्ते पे जो प्लांट है वो भी प्लांट है, है ना। हमारे घर के पॉट में जो प्लांट है वो भी प्लांट है, लेकिन क्या हम उसे क्रॉप कह पाएंगे? Is it called crop? No, the answer is no. Her plant को हम क्रॉप नहीं कहेंगे। हम क्रॉप बेटा किसे कहेंगे? जिसे हम एक एरिया में अच्छे से प्रिपेयर करने के बाद ग्रो करेंगे for the economical benefit plus our own benefit. जरूरी नहीं है हमेशा क्रॉप बेटा बेचने के लिए ही ग्रो किया जाए। बहुत सारे छोटे-मोटे फार्मर्स होते हैं जो क्रॉप ग्रो करते हैं अपने लिए। सब्सटेंशियल फार्मिंग, हमने ये एसएसटी में टर्म ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, right. Substantial farming is the exact word. तो जरूरी नहीं है कि इकोनॉमिक्स के लिए ही हम ग्रो करें, अपने लिए भी कर सकते हैं। लेकिन किसी भी प्लांट को हम क्रॉप कब कहेंगे बेटा? जब हम एक ज्योग्राफिकल एरिया में, एक छोटे से एरिया में चाहे बड़े से एरिया में सेम टाइप ऑफ प्लांट को ग्रो करेंगे, उससे बेटा प्रोडक्ट्स जो भी मिलेगा हम उसे यूज करेंगे, दैट इज कॉल्ड क्रॉप। हर प्लांट क्रॉप नहीं है। सो एग्जैक्ट डेफिनेशन के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो, when plants of the same kind, okay just let me rub it, okay, तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्या है बेटा, when plant of the same kind, same kind is very very important, ठीक है, same kind are cultivated at one place on a large scale, it is called crop. ऐसे ही रास्ते चलते हर किसी प्लांट को हम क्रॉप बिल्कुल नहीं कहेंगे। अब बेटा जब हम क्रॉप के बारे में बात करते हैं, क्रॉप के अलग-अलग सीजन्स होते हैं। कुछ क्रॉप ऐसे होते हैं जो सर्दियों के टाइम पे बहुत अच्छा ग्रो करता है, जैसे कि गेहूं। गेहूं आप देखोगे सर्दियों के टाइम पे बहुत अच्छा ग्रो करता है। कुछ क्रॉप ऐसे भी होते हैं बेटा जो ठंड के टाइम पे या जब बारिश बहुत ज़्यादा नहीं होती है तब बहुत अच्छा ग्रो करते हैं। कुछ होता है अगेन बेटा गर्मियों के टाइम पे बहुत अच्छा ग्रो करते हैं। So every crop has different season, हर क्रॉप का अलग-अलग सीजन है। बट स्पेशली अगर हम इंडिया में बात करें बेटा तो ओके, अगर हम बेटा इंडिया में बात करें, दो मेन सीजन होते हैं क्रॉप के। One is kharif, that is the rainy season, another one is the rabi, that we can say is a winter season. तो दो मेन टाइप ऑफ क्रॉप्स होते हैं सीजन के बेसिस पर। एक होता है हमारा खरीफ क्रॉप जो रेनी सीजन के साथ एसोसिएटेड है, <coughs> एक्सक्यूज मी। <coughs> दूसरा बेटा होता है रबी क्रॉप जो है हमारे विंटर सीजन के साथ एसोसिएटेड, ठीक है। और जो हमारे रेनी सीजन वाले क्रॉप्स होते हैं, mainly rice is a rainy season crop, और अगर हम विंटर सीजन की बात करें बेटा तो mainly wheat is a rabi crop. तो ये क्या होते हैं बेटा, ये कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो अलग-अलग सीजन में अलग-अलग तरीके से ग्रो किया जाता है। जैसे कि खरीफ क्रॉप का आप सीजन देख सकते हो, it is grown between June to September, ठीक है, जून टू सितंबर के बीच में ग्रो किया जाता है जब मॉनसून का टाइम होता है। पैडीज दी राइस में सोयाबीन, ग्राउंडनट, कॉटन, ये सारे के सारे हमारे खरीफ क्रॉप के एग्जाम्पल्स हैं। सिमिलरली बेटा रबी क्रॉप्स की अगर हम बात करें तो हाँ देख सकते हो October to March, that means जब बारिश कम होगी, विंटर सीजन होगा, इनकी कल्टीवेशन होगी। <coughs> थोड़ी सी मेरी तबीयत खराब है इसलिए आवाज थोड़ा सा ऐसा हो रहा है। तो बेटा एग्जाम्पल की बात करें तो wheat, gram pea, mustard, linseed, ये सारे के सारे हमारे रबी क्रॉप होते हैं। इसके अलावा भी अगर आप देखोगे दाल जितने भी होते हैं हमारे, अरहर के दाल, मूंग दाल, मसूर दाल बेटा। और बात करें हम वेजिटेबल्स की, जैसे कि आप कुछ भी वेजिटेबल्स उठा लो, मोस्ट ऑफ द वेजिटेबल्स ये समर के टाइम पे अलग-अलग प्लेसेस में ग्रो करते हैं। कुछ वेजिटेबल्स होते हैं जैसे कि कॉलीफ्लावर, कैबेज, ब्रोकोली, ये बेटा विंटर के टाइम पे ज्यादा ग्रो करते हैं। तो every crop has a season, definitely every crop has a season, but दो मेन सीजन इंडिया में होता है depending on the rain. One is the kharif which is the rainy season crop, another one is the rabi which is a winter season crop. ये एग्जाम्पल्स बेटा हमारे एनसीईआरटी में दिया गया है, सो दिस एग्जाम्पल्स आर इंपॉर्टेंट। अब बेटा जब हम क्रॉप ग्रो करते हैं उसको नर्चर करना पड़ता है। जैसे कि बेबी को डेवलप किया जाता है, बेबी को सबसे पहले क्या किया जाता है बेटा, अच्छी तरह से प्रिपेयर किया जाता है, हमेशा उसकी पर्सनल हाइजीन की केयर की जाती है, है ना, उसके न्यूट्रिशन की केयर की जाती है। उसके बाद अगर हम देखें बेटा ओवरऑल बेबी को स्कूलिंग, कॉलेज, हर चीज़, हर चीज़ प्रोवाइड किया जाता है। क्यों? ताकि आगे जाकर एक दिन वो अच्छा इंसान बने, सक्सेसफुल इंसान बने, है ना, अच्छाई के साथ साथ सक्सेसफुल इंसान भी बने। That is also an important factor. तो सिमिलरली एक क्रॉप बेटा बच्चे से कम नहीं होता। A crop needs Everything. A crop needs every care, ठीक है, जैसे कि एक बच्चे को चाहिए होता है। जैसे कि आप देख सकते हो all of this are agricultural practices which are required for crop production. ऐसे ही Crop Production हलवा नहीं होता। So we should salute our farmers जो इतना कष्ट करके हमारे लिए क्रॉप्स बनाते हैं, है ना। क्योंकि देखो बेटा, क्रॉप्स की management बहुत टफ होती है। A farmer have to look each and everything in precision. अब कुछ important steps that are involved in crop production. Number one point is the preparation of soil. बेटा सॉइल को प्रिपेयर करना बहुत जरूरी है। किसी भी सॉइल में रैंडमली कोई भी क्रॉप ग्रो नहीं कर सकते। सबसे पहले क्या होता है बेटा, सॉइल को प्रिपेयर करते हैं, सॉइल को सोइंग करते हैं। टॉप सॉइल जो है उसमें फर्टिलाइजर मिक्स करते हैं, उसमें ग्रीन मैन्योर मिक्स करते हैं, पानी मिक्स करके सॉइल के टॉप लेयर को थोड़ा लूज करते हैं ताकि सीड जो है वो जर्मिनेट हो सके, सॉइल में प्रॉपर मॉइस्चर आ सके। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है बेटा, preparation of soil. Next is the sowing, that means seed को प्लांट करना। सॉइल प्रिपेयर हो गया, उसके बाद क्या करेंगे हम, सीड को इंट्रोड्यूस करेंगे into the field, that is sowing. Third अगर आप देखोगे बेटा, addition of manure and fertiliser. जैसे कि मैंने आपको बोला था, एक बच्चे को ग्रो करना क्या होता है बेटा, सबसे पहले उसका पर्सनल हाइजीन हमें उस-, उनके बारे में ध्यान रखना है, उसके बाद उसे न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड करनी है, बैलेंस डाइट के बारे में बात करते हैं डॉक्टर्स। तो वैसे ही बेटा क्रॉप को भी न्यूट्रिशन चाहिए होता है, और क्रॉप को न्यूट्रिशन हम कैसे प्रोवाइड करवा सकते हैं, वाया मैन्योर एंड फर्टिलाइजर्स। अब बेटा सिर्फ खाएगा पिएगा कुछ नहीं क्या, obviously it needs water, crop को भी पानी चाहिए, and irrigation is the process through which the crop get nutrition, sorry water. So खाना पीना सब कुछ हो गया, अब क्या होगा बेटा, अब जब बच्चा स्कूल जाएगा माँ बाप क्या करते हैं, इसके साथ मत जाओ खराब हो जाओगे, उसके साथ मत जाओ खराब हो जाओगे, इसके साथ जाओ अच्छे मार्क्स आएंगे, अच्छा बच्चा है, करते हैं ना। वैसे ही फार्मर्स भी क्रॉप के साथ कुछ ऐसा ही करते हैं। कुछ अनवांटेड प्लांट्स होते हैं, ठीक है, कुछ अनवांटेड प्लांट्स होते हैं, वीड्स इनको हम कहते हैं, जो बेटा फील्ड में ग्रो करते हैं। तो फार्मर्स उनको क्या करते हैं, उनको हटाते हैं अलग-अलग तरीके से। कैसे हटाते हैं हम आगे देखेंगे, फिलहाल बस समझिए कि protection from weeds, unwanted plants को रिमूव करते हैं। फिर बेटा जब फसल तैयार हो जाता है, मैच्योर्ड हो जाता है, उसकी हार्वेस्टिंग की जाती है, उसे काट के अलग-अलग स्टोर हाउस में रख दिया जाता है। And now after all this processing it is ready for economical sale, और we can say it is ready for market. So this are the main process that is involve in crop production. So बेटा पहले पॉइंट पे अगर हम आए, that is the preparation of soil. Soil को हम कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं?
लेकिन बेटा उससे पहले मेन ये चीज आपको जानना है कि सॉइल को प्रिपेयर किया क्यों जाता है, वाई सॉइल इज इंपॉर्टेंट, क्या है सॉइल में कि सॉइल को प्रिपेयर किया जाता है। बिकॉज देखो बेटा, soil is very very essential. Soil contain minerals. Soil की अगर हम बात करें, सॉइल में बेटा मिनरल्स होता है, भर भर के मिनरल्स है। कौन सा मिनरल्स है जो सॉइल में नहीं है? सब कुछ है, sodium, potassium, nitrogen, phosphorus, calcium, कुछ भी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कुछ भी मॉलिक्यूल उठा लो, कुछ भी मिनरल उठा लो बेटा, हर कुछ सॉइल में आपको मिलेगा। So soil is a very good source of minerals और इन मिनरल्स के बिना Crop Production नहीं हो सकता, ठीक है, बिल्कुल नहीं हो सकता। So <coughs> soil contain minerals. Next point अगर हम देखें बेटा, सॉइल कंटेन वाटर, ठीक है, that is absorb by crop. अब हमारा मन चाहे तो हम डेफिनेटली पानी पी सकते हैं, किससे बेटा? पॉन्ड से पी सकते हैं, फिल्टर से पी सकते हैं, बिस्लेरी खरीद के पी सकते हैं, हमारा जैसा मन चाहे हम पी सकते हैं, बट प्लांट नहीं पी सकते। प्लांट को पानी कहाँ से मिलता है? Only and only from soil. Soil में भी आप हायर क्लासेस में अगर आप बायो लोगे तब आप बेटा आप इसके बारे में पढ़ोगे कि सॉइल में भी अलग-अलग टाइप के पानी होते हैं, हर पानी वाटर, हर वाटर हमारे प्लांट नहीं यूज कर पाते, ठीक है। So there are some kind of water that is present in the soil which is absorbed by the crops, which is absorbed by the plants. So soil क्यों important बेटा? क्योंकि खाना और पीना सॉइल का एक तरीके से दोनों किससे हो रहा है? प्लांट में दोनों ही मिनरल्स की नीड कहीं ना कहीं बेटा खाना हम कह सकते हैं, क्योंकि देखो मिनरल्स अगर आपको पता होगा मैग्नीशियम हमारे सॉइल से मिलती है और magnesium is very very essential for chlorophyll. Magnesium के बिना क्लोरोफिल नहीं बनेगी, क्लोरोफिल के बिना प्लांट में खाना नहीं बनेगा। तो इसीलिए मैंने कहा खाना और पीना, ठीक है। तो बेटा प्लांट में खाना और पीना बिना सॉइल के हो नहीं सकता। इसके अलावा भी सॉइल इंपॉर्टेंट है। Why? Because soil contain some good bacteria और गुड माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है। गुड बैक्टीरियाज भी होते हैं, बैड बैक्टीरियाज भी होते हैं, है ना। हमने ऑलरेडी माइक्रोब्स वाले चैप्टर में हम पढ़ चुके हैं। सो बेटा सॉइल में कुछ अच्छे बैक्टीरियाज होते हैं जो क्या करते हैं, रूट के ग्रोथ को एनहेंस करते हैं बाय फिक्सिंग एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, है ना। तो इसीलिए हम कहते हैं कि soil is a reservoir. Soil क्या है बेटा, अपने आप में एक खजाना है जिसके अंदर मिनरल्स भी है, पानी भी है, अच्छे अच्छे माइक्रोब्स भी है, और इसीलिए सॉइल को प्रिपेयर करना बहुत जरूरी है। लेकिन बेटा इतनी <coughs> बड़ी सॉइल को हम कैसे प्रिपेयर करेंगे?
अपने हाथ से तो कर नहीं पाएंगे। So we will use some tools, we will use some machines. हाँ, पहले जमाने में छोटे-छोटे टूल, हल वगैरह यूज किया जाता था, आजकल बड़े-बड़े मशीन्स यूज करते हैं, ट्रैक्टर यूज करते हैं, लेकिन हाँ, a man have to use some tool for preparing his soil. तो सबसे पहला पॉइंट अगर हम देखें बेटा, प्रिपरेशन ऑफ सॉइल में इट इज प्लाउइंग, ठीक है। और प्लाउइंग क्या है? Ploughing is the loosening and turning of the soil is called tilling और प्लाउइंग। दैट मींस आप देखोगे ये एक फील्ड है, let us assume this is a field, और बेटा यहां इसकी सॉइल है। तो प्लाउइंग में होगा क्या, या जिसको हम बेटा टिलिंग कहते हैं, उसमें होगा क्या? सबसे पहले तो इस फील्ड में बेटा वाटर अप्लाई किया जाएगा। नंबर वन पॉइंट क्या होगा? वाटरिंग होगी, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ी बहुत वाटरिंग होगी, ठीक है। और सेकंड पॉइंट क्या होगा बेटा? Using a tool called plough, we using a tool called plough. ये इस ऊपर के जितने भी हमारे सॉइल के लेयर है, बहुत ज्यादा डीप नहीं, कुछ सेंटीमीटर तक बेटा ऊपर के जो सॉइल की लेयर है उसको <coughs> खोदा जाएगा, उसको मिक्स किया जाएगा, ताकि उसके अंदर जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स है, उसके अंदर जो बेटा अच्छे अच्छे बैक्टीरिया है, वो सब कुछ मिक्स हो। और इसी के टाइम पे बेटा ड्यूरिंग दिस प्रिपरेशन कभी कभार फर्टिलाइजर्स और मैन्योर्स भी ऐड कर दिया जाता है। इससे क्या होता है? इससे बेटा फसल अच्छे होते हैं, फेलियर के चांसेस कम हो जाते हैं। So this is the preparation of soil, जिसमें क्या होता है, एक फील्ड में सबसे पहले तो बेटा ऊपर की जो सॉइल लेयर है उसको ढीला किया जाता है by applying some kind of water, बहुत ज्यादा नहीं, अगेन I am repeating, थोड़ी सी वाटरिंग होती है। यूजिंग प्लाव क्या करता है, सॉइल पार्टिकल्स को लूज किया जाता है, कभी कभार उसमें फर्टिलाइजर, मैन्योर, पेस्टिसाइड्स ये सब भी ऐड कर देते हैं ताकि बहुत ज्यादा इन्फेस्टेशन ना हो। अब बेटा मैंने जिस टूल के बारे में कहा था, दिस इज दी प्लाव, हल जिसको हम कहते हैं, ठीक है। और ये जो है अलग-अलग चीजों के लिए यूज किया जाता है, जैसे कि again I am repeating, soil को बेटा लूज करने के लिए तो यूज करते ही करते हैं, इसके अलावा फर्टिलाइजर के एप्लीकेशन के लिए इसको यूज किया जाता है, या वीड्स वगैरह को रिमूव करने के लिए भी इसको यूज किया जाता है। बाकी अगर हम देखें ये चीज बनी किससे होती है, तो ये पूरी की पूरी चीज बेटा ऊंट से बनी होती है, लकड़ी से बनी होती है। ये जो पॉइंट है ये पॉइंट, ये जो पॉइंट है बेटा, ये किसी किसी में लकड़ी से बने होते हैं, किसी किसी में आयरन से बने होते हैं। सो इट वेरीज। आजकल के तो फार्मर्स ये यूज ही नहीं करते, बहुत कम स्केल में यूज करते हैं। आजकल के मैक्सिमम फार्मर्स बेटा ट्रैक्टर्स यूज करते हैं, है ना। और इसके लिए क्या चाहिए होता है, इसके लिए बेटा बुलॉक कार्ट की भी जरूरत होती है। आप देखोगे हल या तो फार्मर्स कंधे में रख के चलाते हैं, या तो वो क्या करते हैं बुलॉक या बैल के उधर लगा लेते हैं और उसके बाद वो फील्ड को प्रिपेयर करते हैं। But again this is a traditional form. ये बेटा पहले लार्ज स्केल में किया जाता था, आज इतनी लार्ज स्केल में नहीं किया जाता। So it is made up of wood, जो मैंने अभी अभी कहा। बाकी किस चीज से बना है बेटा? ट्रायंगुलर आयरन स्ट्रिप से बना है, called ploughshare. Again I am repeating, ये किसी किसी में वुड का भी होता है, जरूरी नहीं है कि हमेशा आयरन का ही हो। मेन पार्ट भी बेटा वुड से ही बना होता है, which is called plough shaft. और इसके अलावा आप देख सकते हो कि इसको हमेशा क्या करते हैं, बुल्स के नेक पे अटैच कर देते हैं ताकि वो इजीली मूव हो सके। नेक्स्ट अगर इंप्लीमेंट की बात करें for tilling, it is hoe. This is the structure of the hoe. यहाँ पे आप देख सकते हो बेटा, यहाँ क्या है, ये स्ट्रक्चर आयरन से बनी है, ठीक है, ये हमारे आयरन से बनी है। एक लंबी सी रॉड है, आप देख सकते हो, जो वुड से बना होता है। लेकिन ये पूरी पोर्शन जो एक प्लेट की तरह है बेटा, this is made up of iron. So this part can be made up of, this rod is made up of wood and this parts are made up of iron. यहाँ पे भी दो चीजें यूज की जाती है और आप देख सकते हो कि ये भी, ये भी most of the time animals he use करते हैं। सो यहाँ पे ये हल ह्यूमंस भी चलाते हैं, कभी कभार अपने कंधे में रखकर मूव करते हैं, बट हो की बात करें तो बेटा मोस्ट ऑफ द टाइम ये एनिमल्स पुल करते हैं। सो, ये भी एक ट्रेडिशनल टाइप की ही tilling we can say implement है। Again coming back today's world, nowadays cultivators are use, tractors use करते हैं, बड़े-बड़े मशीन्स यूज करते हैं जो बहुत कम टाइम पे क्या करते हैं बेटा, फील्ड को प्रिपेयर कर देते हैं। क्योंकि हल चलाए या हो चलाए, ऐसे में क्या होता है बेटा, ये सारे ट्रेडिशनल मेथड थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है, बहुत सारे लार्ज स्केल फार्मिंग के लिए ये सुटेबल नहीं होता। So nowadays cultivators are use, जो क्या करता है बेटा, कम टाइम में लेबर को सेव करके बहुत सारा लैंड तुरंत ही प्रिपेयर कर देते हैं। सो अगेन कल्टीवेटर्स होते क्या है, मैं बता चुकी हूँ, they are some machines, right? So they can be tractors, they can be machine driven, अलग-अलग तरीके से होते हैं।
So these are the tools that is used for preparing the land. अब बेटा नेक्स्ट आती है सोइंग के बारे में। दैट मीन्स लैंड तो हमारा प्रिपेयर हो गया, अब हम सीड कैसे डालेंगे? अब बेटा इतना बड़ा लैंड है तो एक एक सीड डालना पॉसिबल नहीं है, to be very frank possible नहीं है, है ना। लेकिन छोटा फील्ड है, छोटा सा फील्ड है तो हो सकता है फार्मर्स कभी कभार ब्रॉडकास्टिंग करते हैं। ब्रॉडकास्टिंग का मतलब है कि एक मुट्ठी वो सीड ले लेते हैं, रैंडमली फेंक देते हैं, दैट इज कॉल्ड ब्रॉडकास्टिंग। लेकिन बहुत बड़ा फील्ड है तो बेटा ब्रॉडकास्टिंग कितना करेगा, कितना करेगा वो? तो ऐसे में क्या होता है, they use different techniques. So first of all sowing क्या है? Sowing is nothing but planting of crops in the field. याद रखिए, it is planting of crops in the field, that is sowing. अब सोइंग करने के लिए बेटा कुछ चीजों का होना बहुत जरूरी है। रैंडमली किसी भी सीड को फार्मर्स नहीं चूज करते, फार्मर्स एक एक सीड को देख के चूज करते हैं and the seed selection is very very important. अब जब वो सीड को सिलेक्ट करते हैं बेटा, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वो याद रखते हैं, जैसे कि क्वालिटी ऑफ सीड, सीड की क्वालिटी कैसी है। कभी कभार होता है ना कि कुछ, कुछ सीड होते हैं देखने से लगता है कि अरे ये तो पूरा उजरा सामान है, ऐसे कुछ नहीं होने वाला। और कभी कभी कुछ सीड होते हैं देख के ही अच्छा लगता है, एकदम पॉलिश, फाइन, शाइनी। तो क्वालिटी ऑफ सीड बहुत मैटर करती है। So farmer looks for quality of seed. Next क्या देखते हैं? नेक्स्ट देखते हैं it should be disease free. ठीक है, it should be disease free. That means जो सीड वो यूज कर रहे हैं उसमें कोई बीमारी नहीं है, वो सर्टिफाइड हो। सीड की बेटा सर्टिफिकेशन होती है। सर्टिफिकेशन में क्या होता है, उसमें लिखा होता है कि ये जो सीड है टेस्टेड है, इसमें कोई भी किसी भी टाइप की बीमारी नहीं है। So farmers use disease free seed. Plus बेटा फार्मर को चाहिए क्या होता है, हाई यील्ड। सो वो ऐसा सीड चूज करते हैं जिसकी यील्ड हाई हो। ठीक है, ये कुछ हमारे पैरामीटर्स होते हैं जो फार्मर्स यूजुअली यूज करते हैं while selecting the seed. Seed की सिलेक्शन हो गई, फील्ड प्रिपेयर हो गया, अब वो अप्लाई कैसे करेंगे? अप्लाई सबसे पहले मैंने क्या कहा था बेटा, इन स्मॉल फील्ड्स ब्रॉडकास्टिंग होगा, है ना। इन स्मॉल फील्ड्स क्या होगा, नॉर्मल ब्रॉडकास्टिंग। दैट मीन्स वो सिंपली फेंक देंगे, एक मुट्ठी लेंगे, रैंडमली उसे स्प्रेड कर देंगे, that is broadcasting. But, but बेटा in the larger fields broadcasting is not possible, in fact not feasible, feasible होता ही नहीं है। तो लार्जर फील्ड्स में होगा क्या? सो लार्जर फील्ड्स में बेटा ट्रैक्टर्स यूज किए जाते हैं।
ड्रिलर्स हम उसको अप्रोप्रिएट टर्म यूज कर सकते हैं, ड्रिलर्स यूज किए जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ बेटा सीड्स रख दिए जाते हैं और ये ट्रैक्टर जब आगे बढ़ता है सीड अपने आप मिट्टी में, सॉइल में मिक्स हो जाता है। इसके अलावा this is a traditional tool, आप देख सकते हो एक कोन है, इस कोन में बेटा सीड डाल दिया जाता है और सीड यहाँ नीचे तक पहुँच जाती है। So this is a traditional method, ये हमारे स्मॉल स्केल फार्मर्स यूज करते हैं। But apart from that nowadays tractors are used, drillers are used for sowing. ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिशनल मेथड है, कम स्केल जिसकी छोटे-छोटे फार्म्स है, छोटे-छोटे फील्ड्स है, उनमें यूज हो सकता है बेटा। लार्ज स्केल फार्मिंग के लिए अगेन द सेकंड वन और second option is the more appropriate. अब बेटा सीड हो गया है ना, अब सीड को ग्रो करने के लिए क्या चाहिए? न्यूट्रिएंट्स चाहिए, पानी चाहिए। तो न्यूट्रिएंट्स उसको कहाँ से मिलेगा? From manure and fertiliser. So manure and fertiliser क्या है बेटा? They provide nutrition to the plant. याद रखिए, वैसे तो कहने को ये न्यूट्रिएंट्स हमारे होते हैं ऑलरेडी सॉइल में, लेकिन मैन्योर एंड फर्टिलाइजर क्या इंश्योर करती है कि बाई चांस सॉइल में नहीं भी होगा तो प्लांट को मिलेगा जरूर। So they provide nutrition to the plant, है ना, they will provide nutrition to the plant. अब दोनों सेम है या अलग-अलग है बेटा? मैन्योर और फर्टिलाइजर अलग होते हैं, दोनों डेफिनेटली न्यूट्रिएंट्स है, लेकिन दोनों अलग है। जैसे कि आजकल एक ट्रेंड चला हुआ है ना, ईट ऑर्गेनिक, बालों में भी ऑर्गेनिक लगाओ, फेस वॉश भी ऑर्गेनिक यूज करो, है ना, केमिकल वाली चीजें मत यूज करो। तो वही चीज यहाँ पे भी है, manure is the organic one, fertiliser is the synthetic one. है दोनों ही न्यूट्रिएंट्स, एक बेटा इंसानों ने बनाया है, दूसरा भी इंसानों ने ही बनाया है, बस नेचर के चीजों को यूज करके बनाया है, ठीक है। So they provide nutrients. Fertiliser की बात करें तो थोड़ा सा उनकी ओरिजिन में डिफरेंस है। फर्टिलाइजर्स की बात करें तो बेटा फर्टिलाइजर्स क्या है? They are synthetic in origin, they are synthetic chemicals we can say. तो ये न्यूट्रिएंट्स तो है लेकिन सिंथेटिक केमिकल्स है बेटा। सो नो डाउट फर्टिलाइजर्स अच्छे होते हैं, मैं नहीं कह रही हूँ खराब होते हैं। ग्रो मस्त होगा, प्लांट एकदम बहुत फसल बड़े-बड़े हो जाएँगे, अच्छा ग्रो होगा, लेकिन दिक्कत कहाँ आती है बेटा? ये सॉइल को बड़ा पॉल्यूट करती है। They are the major soil pollutant in agricultural country like India. So synthetic chemicals है। मेनली अगर हम फर्टिलाइजर देखें बेटा, फार्मर यूज करते हैं एनपीके फर्टिलाइजर। एनपीके का मतलब होता है नाइट्रोजन, phosphorus, बाकी तो आपको समझ में आ ही गया होगा, पोटेशियम फर्टिलाइजर, क्योंकि ये तीनों जो है सबसे ज्यादा बेटा फटाफट से सॉइल से खत्म होता है, सॉइल से लूज होता है। So maximum farmers use NPK fertiliser. इसमें बेटा सल्फेट भी हो सकता है, मैग्नीशियम भी हो सकता है, वो एडिशनल है, बट एनपीके तो होगा ही होगा। लेकिन दिक्कत कहाँ आती है, फर्टिलाइजर का सब ठीक है बेटा, लेकिन इट कॉजेस सॉइल पोल्यूशन, दिक्कत इसमें आती है। इट कॉजेस वाटर पोल्यूशन जब वो पानी के साथ मिक्स होकर बेटा हमारे रिवर्स तक पहुंचती है। और ये फर्टिलाइजर हमारे बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होती, ये हमारे बॉडी में कैंसर जैसी डेंजरस बीमारियां भी करती है। और सिर्फ फर्टिलाइजर ही क्यों, जो पेस्टिसाइड यूज किया जाता है बेटा वो भी अच्छे नहीं होते। So definitely it will provide nutrient to the plant, definitely plant जो भी हमारा क्रॉप है वो अच्छा ग्रो करेगा, लेकिन सॉइल के पोल्यूशन के वजह से आजकल इसकी यूज कम करने की बात करते हैं। अब नेक्स्ट की बात करें तो दैट इज आवर मैन्योर। अब मैन्योर की बेटा खासियत क्या है? Manure is a broader term, इसमें बहुत अलग-अलग तरीके के बेटा चीजें हैं। जैसे कि नंबर वन चीज है वर्मी कंपोस्ट, आपने नाम सुना होगा वर्मी कंपोस्ट का। इसमें क्या होता है, जितने भी बेटा स्टबल्स होते हैं, जितने भी गंदगी है, हमारे किचन की गंदगियां है, एक जगह पर उसे कलेक्ट किया जाता है, उसमें बेटा अर्थवर्म छोड़ दिया जाता है। Earthworm is an is an animal, simple language में समझे तो वो एक एनिमल है। अर्थवर्म बेटा उसके ऊपर ग्रो करता है और उस पूरे गंदे चीज को, पूरे वेस्ट प्रोडक्ट को बेटा वो एक मैन्योर में कन्वर्ट कर देता है, ये एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर में कन्वर्ट कर देता है, हम कह सकते हैं। So that is called vermicompost, जिसमें क्या होता है, एक एनिमल यूज किया जाता है कॉल्ड अर्थवर्म, और इससे बेटा जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, जो ऑर्गेनिक सॉइल हमको मिलता है उसमें प्लांट बहुत अच्छा ग्रो होता है, बहुत डार्क कलर का सॉइल मिलता है और प्लांट की ग्रोथ वहां बहुत अच्छी होती है। नेक्स्ट टाइप की बात करें हम मैन्योर की, तो it can be green manure. अब इसमें क्या होता है बेटा, इसमें कुछ टाइम के लिए छोटे-छोटे प्लांट्स ग्रो किए जाते हैं एक फील्ड में, ठीक है। सो ये प्लांट बेस्ड है, याद रखिए it is a plant based manure. उस प्लांट को बेटा वही उसी फील्ड में काट के डिकम्पोज करने के लिए छोड़ दिया जाता है। वो प्लांट डिकम्पोज हो जाता है कुछ टाइम बाद और उसकी जो बेटा एडिशनल अच्छी क्वालिटी थी वो सॉइल में ऐड हो जाता है, that is the green manure. और यही नहीं, इसके अलावा भी क्या होता है, मैन्योरिंग में काउ डंग, हॉर्स डंग जैसी चीजें भी यूज की जाती है। So cow dung is also considered to be a part of manure.
सो मैन्योर के बारे में जब हम बात करते हैं बेटा, they are all natural product. अगर आप देखोगे गोबर नेचुरल है, प्लांट जिसको बेटा डिकम्पोज करने के लिए छोड़ दिया गया, it is a natural process. बेटा वर्मी कंपोस्ट जहां वेस्ट प्रोडक्ट में अर्थवर्म रख दिया गया ताकि वो उसे डिकम्पोज कर सके, सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज कर सके, एक नेचुरल प्रोसेस है। ये तीनों के तीनों एग्जाम्पल्स जो मैंने आपको दिए हैं, ये कभी भी नेचर में किसी भी तरीके की कोई गंदगी नहीं फैलाते, है ना, क्योंकि ये नेचर का ओरिजिनल पार्ट है। तो इसीलिए मैन्योर क्या करता है बेटा, ये पॉल्यूशन नहीं फैलाता है, इनफैक्ट ये सॉइल को अंदर से निखारते हैं। जैसे वो ऐड आता था फेयर लवली का कि एक दिन लगाओ नेक्स्ट डे वो एकदम पूरी मतलब गोरी गोरी हो जाती है, डेंजरसली, है ना। वो ऐसा कुछ नहीं होता बेटा, ऊपर से आप कुछ भी लगाओ कुछ नहीं होगा। You have to be something enlighten from inside. आपको अंदर से आपकी हेल्थ की क्या रखनी पड़ेगी, केयर करनी पड़ेगी, तभी ब्राइटनेस आपके मुंह पे आएगा। ऐसे फेयर लवली लगाने से कोई ब्राइटन नहीं होगा। तो वही चीज है फर्टिलाइजर बेटा is like fair lovely, जो सॉइल को ऊपर ऊपर से क्या करता है, ब्राइटन करता है। लेकिन मैन्योर is like बेटा क्या है, प्रॉपर बैलेंस डाइट, जो सॉइल को अंदर से निखारते हैं, सॉइल की फर्टिलिटी अंदर से परमानेंटली इंक्रीज करते हैं विदाउट एनी पॉल्यूशन। ठीक है, अब डिफरेंस की बात करें हम तो फर्टिलाइजर एंड मैन्योर की कुछ डिफरेंसेस मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर दी है। जैसे कि बेटा आप देख सकते हो फर्टिलाइजर्स जो है they are inorganic salts. Okay just wait. So fertilizers क्या है बेटा, they are inorganic salt, chemicals है ये। जबकि मैन्योर क्या है बेटा, नेचुरल सब्सटेंसेस से बने हुए हैं, डिकम्पोजिशन की वजह से बने हुए हैं। फर्टिलाइजर की बात करें तो फैक्ट्रीज में बनते हैं, बड़े बड़े फैक्ट्रीज में बनाए जाते हैं fertiliser. Air pollution, soil pollution, water pollution सब कुछ करते हैं। मैन्योर को बेटा फील्ड में ही प्रिपेयर किया जाता है, कम स्पेस में ही हम मैन्योर प्रिपेयर कर सकते हैं। फर्टिलाइजर बेटा ह्यूमस नहीं प्रोवाइड करता। अभी अभी जो मैंने बोला एक डार्क कलर का सब्सटेंस होता है सॉइल में, that is humus. तो फर्टिलाइजर क्या है, फेयर लवली है, ऊपर से ब्राइटन करेगा तो ह्यूमस नहीं बनाएगा। मैन्योर क्या है बेटा, बैलेंस डाइट है, जो सॉइल को अंदर से निखारेगा और ह्यूमस की प्रोडक्शन भी करेगा। नेक्स्ट अगर देखिए बेटा फर्टिलाइजर्स जो है उनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम जो मैंने अभी अभी कहा था मेनली यूज किया जाता है, जबकि यहाँ पे मैन्योर में एक्चुअली में बेटा नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम की कोई एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं होती है। मैन्योर की ये एक छोटी सी डिसएडवांटेज आप मान सकते हो कि मैन्योर में हमें एग्जैक्ट केमिकल कंपोजिशन नहीं पता होता है क्या है।
लेकिन फर्टिलाइजर में एग्जैक्ट केमिकल कंपोजिशन पता होता है कि इसमें 10% नाइट्रोजन है, 20% ये है, 20% वो है। ये थोड़ा सा एक माइनर डिसएडवांटेज है, लेकिन इस डिसएडवांटेज के लिए हम इतने सारे एडवांटेजेस को इग्नोर नहीं कर सकते। So this are the minor differences between fertilizers and manures. अब बेटा बात करें एडवांटेजेस ऑफ मैन्योर की, so it is very easy, very obvious. पहला एडवांटेज क्या होगा बेटा? पहला एडवांटेज तो ये होगा, they are considered better because it enhances the water holding capacity of the soil. बेटा फर्टिलाइजर जो है वो सॉइल को अंदर से खोखला कर देती है। सॉइल की ओरिजिनल जो न्यूट्रिएंट्स होती है, पानी को होल्ड करने की कैपेसिटी होती है, क्षमता होती है बेटा, उसको खराब कर देती है। जबकि मैन्योर क्या करता है, मैन्योर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को इंक्रीज करता है, एनहेंस करता है। तो इसीलिए मैन्योर को एडवांटेशियस माना गया है, क्योंकि ये वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को एनहेंस कर रहा है। वही अगर हम देखें बेटा, it makes the soil porous due to which exchange of gases become easy. Fertilizer बेटा सॉइल को क्लॉग्ड कर देते हैं। क्लॉग्ड करने की वजह से सॉइल की जो ऑक्सीजन है, ऑब्वियसली बात है सॉइल में अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं तो उनको भी ऑक्सीजन चाहिए होता होगा। तो सॉइल की जो बेटा ऑक्सीजन है उसको ब्लॉक कर देते हैं, क्लॉग कर देते हैं। लेकिन मैन्योर जो है बेटा वो सॉइल को पोरस बनाती है, सॉइल में पोर्स फॉर्म करते हैं, जिसके वजह से क्या होता है, जो भी गैशियस एक्सचेंज है वो प्रॉपर बन जाता है। दैट मीन्स सॉइल की हवा, सॉइल के एयर को वो अच्छा कर देते हैं। नेक्स्ट अगर आप देखेंगे, it increases the number of friendly micro organism which will improve the texture of the soil. जाहिर सी बात है, अच्छा पानी मिल रहा है, अच्छा हवा पानी सब कुछ है, तो उसमें अच्छे अच्छे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ही ग्रो करेंगे, और जितने अच्छे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो करेंगे बेटा उतना ही अच्छा हमारे क्रॉप्स के लिए होगा। So these are some advantages of manure over fertilizers. अब बेटा देखिए यहाँ पे और एक चीज इंपॉर्टेंट है, क्रॉप रोटेशन पे हम बाद में आएंगे, सबसे पहले थोड़ा सा हम इरिगेशन पे देख लेते हैं, उसके बाद हम क्रॉप रोटेशन पे आएंगे। तो बेटा इरिगेशन की अगर हम बात करें, व्हाट इज इरिगेशन? अब सॉइल को बेटा जाहिर सी बात है खाना चाहिए होता है, क्रॉप को खाना चाहिए होता है, तो पानी भी चाहिए होगा। So irrigation is the process of supplying water to the plant, supplying water to plant, याद रखिए।
अब देखिए वाटर सप्लाई दो टाइप के हो सकते हैं प्लांट में। नंबर वन इज दी बारिश, है ना, बारिश। इंडिया में मानसून बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस बार भी बारिश नहीं होती है, मानसून नहीं होते, आधा ना जाने कितने फार्मर्स बेटा सुसाइड कर लेते हैं। सो, पानी या वाटरिंग के दो तरीके होते हैं क्रॉप्स में, ठीक है। One condition is known as rain fed condition. Rain fed condition क्या है? The crop watering depends on rain. और यहाँ पे कोई बेटा एज सच इरिगेशन सिस्टम नहीं होता है। जैसे कि आप, अ, नॉर्दर्न या ईस्टर्न, नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में अगर आप देखोगे, ईस्टर्न पार्ट पे देखोगे बंगाल, बिहार या आप असम में देखोगे बेटा बारिश इतनी होती है कि इरिगेशन या आर्टिफिशियल वाटर सप्लाई की कोई जरूरत नहीं पड़ती। जितना भी पानी चाहिए होता है क्रॉप को उसको मिल जाता है। तो ऐसे कंडीशंस को हम क्या कहते हैं? रेन फेड कंडीशन, जिसमें वाटरिंग किसके ऊपर डिपेंडेंट है बेटा? बारिश के ऊपर डिपेंडेंट है। नेक्स्ट अगर आप बेटा नॉर्दर्न स्टेट्स में देखोगे, पंजाब, हरियाणा, थोड़ी सी बेटा यहाँ के एरियाज जो है सेमी एरिड एरियाज है, नॉन स्टॉप बारिश नहीं होती है, there is a proper season for rainfall. तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है बेटा, हमें इरिगेशन प्रोवाइड करवानी पड़ती है, इरिगेशन सिस्टम की डेवलपमेंट करनी पड़ती है। सो इरिगेशन क्या होगा? It is the, we can say artificial watering system in plant और इन क्रॉप, ठीक है। हम अलग-अलग सिस्टम डेवलप करते हैं आर्टिफिशियली। हम किसी बेटा पॉन्ड से, रिवर से, किसी भी नाले से हम पानी क्या करते हैं, खींच कर अपने फील्ड तक लाते हैं, दैट इज इरिगेशन। जबकि जो बारिश से होता है that is rain fed condition. तो इरिगेशन क्या हुआ? It is the process of supplying water to the plant और द क्रॉप, ठीक है, जो नेचुरल नहीं है, जो हम बनाते हैं। याद रखिए बारिश के पानी को हम इरिगेशन नहीं कहेंगे। अब बेटा इरिगेशन की बात करते हैं तो तीन टाइप के इरिगेशन होते हैं, तीन टाइप के इरिगेशन होते हैं। वन इज ट्रेडिशनल, जैसे कि कुआँ हो सकता है, आप देखोगे कुआँ में पुली लगा देते हैं गांव में, है ना, दैट इज ट्रेडिशनल। या बेटा हैंडपम्प यूज किया जाता है, दैट इज ट्रेडिशनल। तो ये सारे जो होते हैं हमारे ट्रेडिशनल सिस्टम होते हैं। एडवांस सिस्टम में बेटा स्प्रिंकलर होते हैं, जैसे कि शावर होते हैं ना हमारे घर में, ऐसे स्प्रिंकलर इरिगेशन होते हैं। ड्रिप इरिगेशन में बेटा अगेन लंबे लंबे पाइप लगा दिया जाता है और point to point water supply किया जाता है। तीन टाइप के मेन इरिगेशन है, traditional number one, number two is sprinkler and number three is drip irrigation. अब अगर हम शुरू करें ट्रेडिशनल टाइप ऑफ इरिगेशन में, this is the traditional type of irrigation. और यहाँ पे बेटा आप देख सकते हो दो एग्जाम्पल हमारे एनसीईआरटी में दिया गया है जो मैं यहाँ मेंशन कर रही हूँ। नंबर वन इज दी मॉट पुली सिस्टम, चेन पंप, ढेकली एंड राहत लीवर सिस्टम। फॉर द रेफरेंस मैंने बे-, बेटा यहाँ पे डायग्राम्स भी ऐड किया है।
इस तरीके का पुली सिस्टम बना होता है, कुआँ भी होता है बेटा, कुआँ, कुआँ से भी आप देखोगे इस तरीके से पानी एक्सट्रैक्ट किया जाता है। हैंड पंप्स यूज किए जाते हैं बहुत सारे गाँव में बेटा। तो ये सारी चीजें क्या है, ये सारी की सारी चीजें ट्रेडिशनल सिस्टम है, ये गांव में ट्रेडिशनली यूज किया जाता था on a small scale. Again large scale farming के लिए बेटा ये सारी चीजें इतनी इफेक्टिव नहीं है। और with the development of technology हमारे कुछ प्रॉपर बेटर सिस्टम की भी डेवलपमेंट हुई है। उसमें से नंबर वन सिस्टम है sprinkler irrigation. So it is sprinkler irrigation. अब स्प्रिंकलर इरिगेशन में होता क्या है बेटा, छोटे-छोटे शावर जैसे होते हैं हमारे यूज किए जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो पानी जो है स्प्रिंकल किया जा रहा है towards the entire field. So it uses nozzles, याद रखिए it uses nozzles to spray और टू शावर द क्रॉप्स। जैसे बारिश होती है उसी को रेप्लिकेट करने की कोशिश होती है हमारे स्प्रिंकलर इरिगेशन में। छोटे-छोटे ऐसे नोजल्स होते हैं जिसमें बहुत सारे होल्स होते हैं और बेटा जो भी हमारे क्रॉप्स है उनके ऊपर पानी शावर किया जाता है। दैट मीन्स आर्टिफिशियल रेन की तरह काम आता है हमारा स्प्रिंकलर इरिगेशन। अब स्प्रिंकलर इरिगेशन में भी बहुत सारे टाइप्स है, but those are not required. हमें बस समझना है स्प्रिंकलर इरिगेशन होता क्या है। नेक्स्ट अगर हम बात करें बेटा, it is drip irrigation. So this is an example और diagram of a drip irrigation. अब ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है, तो बेटा ड्रिप इरिगेशन में देखिए आप देख सकते हो यहाँ एक एक ऐसे ऐसे छोटे छोटे प्लांट्स है, आप देख सकते हो। Let me draw plant number one, plant number two, plant number three. तीन प्लांट हम अज्यूम कर लेते हैं, ठीक है, वन टू एंड थ्री। तो यहाँ पे बेटा क्या होता है, छोटे छोटे ऐसे पाइप लगाए होते हैं, ठीक है, ऐसे लंबे लंबे पाइप लगाए होते हैं। If this is not visible let me use a different colour. Okay, so यहाँ पे बेटा ऐसे प्लांट के नीचे छोटे छोटे पाइप लगा दिए जाते हैं और through this pipe only at the plant base, सिर्फ और सिर्फ प्लांट के बेस में क्या होता है बेटा, पानी को रिलीज किया जाता है। दैट मीन्स अगर यहाँ इस डायग्राम में आपको प्रॉपर विजिबल नहीं हो रहा है बेटा, मैं दोबारा से यहाँ ड्रॉ कर रही हूँ, ऐसे पाइप फिट होते हैं और मान लीजिए कि ये हमारे प्लांट्स है, तो प्लांट के रूट के पास बेटा छोटे-छोटे होल्स होते हैं, तो पानी जब ट्रेवल करता है पाइप के थ्रू, उन होल्स के थ्रू निकलकर सिर्फ और सिर्फ रूट वाले एरिया को गीला कर देती है और बाकी जो पानी है बेटा वो वेस्ट नहीं होता है। सो ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है, ड्रिप इरिगेशन एक एक्चुअली अच्छा कॉन्सेप्ट है to Conserve the water. Water loss इसमें बहुत कम होता है बेटा। स्प्रिंकलर इरिगेशन में वाटर लॉस बहुत होता है, क्योंकि मैंने अभी अभी क्या कहा था, स्प्रिंकलर इरिगेशन में शावर की तरह पानी को रिलीज कर दिया जाता है, तो आधा पानी तो वेस्ट हो जाता है। <coughs> बट ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है बेटा, यहाँ पे वाटर जो है is released only at the base of the crop, only at the base of the crop. और इसके वजह से क्या है बेटा, इसके वजह से लेस वाटर लॉस होता है, that means water की कंजर्वेशन होती है। और ये राजस्थान, हरियाणा, पंजाब जैसे एरिया में एक अच्छा टर्म है, अच्छी टेक्नोलॉजी है, जिसमें क्या होगा बेटा, वाटर लॉस बहुत कम होंगे। So there are three types of irrigation. One is the traditional, जिसमें क्या है, जिसमें बेटा पानी कितना बहता है किसी को नहीं पता चलता, हैंड पंप, कुआं, ये सारे हमारे ट्रेडिशनल सिस्टम है। Second one is a sprinkler system, उसमें भी वाटर लॉस होता ही होता है। थर्ड वन क्या है बेटा, ड्रिप इरिगेशन, जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है और इसमें वाटर लॉस कम होता है as compare to sprinkler irrigation. अब नेक्स्ट पॉइंट पे अगर हम आए, that is weed control. Now what is weed? Weed बेटा होता क्या है? तो सबसे पहले तो हमें वीड के कंट्रोल को समझने से पहले समझना है कि वीड आखिर में होता क्या है। So weed is an any unwanted plant, ठीक है। वीड क्या है बेटा? Weed is an any unwanted plant in the field. जैसे कि आप एक एग्जांपल ले लो, ये एक फील्ड है, this is a field, ठीक है। और बेटा इस फील्ड में हम ग्रो कर रहे हैं राइस। I know rice के प्लांट ऐसा नहीं होते हैं, but let us assume we are growing rice. लेकिन राइस के साथ साथ let us assume कि यहाँ पे कुछ बेटा ग्रासेस भी ग्रो कर रहे हैं। आप देखोगे फील्ड अकेला कभी ग्रो नहीं होता, इसमें बहुत सारे छोटे छोटे बड़े बड़े प्लांट्स ग्रो होने लगते हैं। तो यहाँ पे क्या है बेटा, ग्रासेस भी ग्रो कर रहे हैं। तो ये जो ग्रासेस है ये क्या है, they are weed, they are weed, they are unwanted plant in the field. So weed क्या होंगे, weed are any unwanted plant in the field, ठीक है। लेकिन अब नेक्स्ट पॉइंट ये आता है बेटा कि इनको हटाना क्यों है, रहने दो उनको अपनी मर्जी से, हमें क्या है, खुद अपना फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं, हमें क्या है, क्यों वीड को रिमूव करना जरूरी है? Because बेटा वीड जो होता है, they compete for air and space and food और न्यूट्रिशन विथ our crops. जैसे कि मान लो आपको और मुझे अगर एक रूम के अंदर बंद कर दिया गया, एक बेटा सिर्फ एक स्लाइस ऑफ पिज्जा दिया गया, एक कप ऑफ वाटर दिया गया, तो हमारे में कंपटीशन तो होगा, है ना। आप सोचोगे कि पिज्जा का स्लाइस सबसे पहले मैं खाऊंगा, मैं सोचूंगी मैं उसे खा लूंगी। पिज्जा चलो मैंने छोड़ दिया, पानी तो मैं बिल्कुल नहीं छोड़ूंगी, मैं सोचूंगी कि सारा पानी मैं ही पी जाऊं। तो हमारे बीच क्या होगा बेटा, हम चाहे ना चाहे कंपटीशन हो जाएगी, आप या मुझ में से सिर्फ एक ही बच पाएगा, है ना। वही चीज होती है बेटा। So why there is a necessary और why there is a need to remove weed. Weed को हटाना क्यों जरूरी है बेटा? Because they will start competing for, so why? Because they will start competing for what? For space. Start competing for space, for minerals, etcetera, और water we can say. Water के लिए भी बेटा वो compete definitely करेगा। तो इसीलिए इन वीड्स को हटा देना बहुत जरूरी है। अब बेटा वीड्स को हम हटाएंगे कैसे? How to remove the weeds. अब इतने सारे वीड्स होंगे, कैसे हटाएंगे हम उसे? तो इसके भी बहुत सारे टेक्निक्स होते हैं। Number one point is hand picking. छोटे मोटे फील्ड है, बहुत ज्यादा बड़ा फील्ड नहीं है, तो बेटा hand picking is sufficient to remove the weeds. Simply हम जाएंगे, जहां पे भी हमें वीड दिखेगा हम उसे अनप्लग्ड कर देंगे, उसको निकाल देंगे और उसे फेंक देंगे। सेकंड क्या कर सकते हैं बेटा? सेकंड, हम जब हम सॉइल को प्रिपेयर करते हैं तभी हम क्या कर सकते हैं बेटा, ये इंश्योर करें कि वहां पे कोई वीड नहीं है। So ensure that no weed seeds were there during soil preparation. ठीक है, सॉइल प्रिपेयर करते वक्त ही हम ये देख ले कि वहां पे किसी वीड की सीड वगैरह तो नहीं है। ये हम कैसे कर सकते हैं बेटा? कभी कभार क्या करते हैं, जो कि अच्छी चीज नहीं है, मैं नहीं कहूंगी वो अच्छी चीज है, स्टबल बर्निंग करते हैं। क्या करते हैं, खेत में बची कुची जो भी हमारे प्लांट होते हैं, specially the wheat and all this rice, जला दिया जाता है और ये कहा जाता है कि अगर वीड वगैरह उनके सीड वगैरह होते हैं तो उसी में जल के राख हो जाते हैं। सो स्टबल बर्निंग बेटा एनवायरनमेंट को बहुत पोल्यूट करते हैं, that is not a good thing. We can use different alternative apart from that, right? So एक तो हम ये कर सकते हैं। नेक्स्ट बेटा हम क्या कर सकते हैं, यूज ऑफ केमिकल्स। हम अलग-अलग तरीके के केमिकल्स को यूज कर सकते हैं, लाइक वीडिसाइड्स। जो केमिकल्स वीड्स को मारते हैं they are called weedicides. Example में बुक में दिया गया है टू फोर डी। ये एक ऐसा वीडिसाइड्स है जो वीड्स को बेटा पनपने नहीं देती है, उन्हें मार डालते हैं। So we can use this, और we can use some micro organism also. बेटा कुछ हम ऐसे माइक्रोब्स यूज कर सकते हैं that will feed on weeds. कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हम यूज कर सकते हैं जो हमारे क्रॉप्स को कुछ नहीं करेंगे लेकिन वीड्स को खा जाएँगे, है ना। या हम कुछ ऐसे बेटा इंसेक्ट्स को यूज कर सकते हैं, प्रॉपर एनिमल को यूज कर सकते हैं जो उस वीड प्लांट को खा जाएँगे। So we can use living organisms as well. So there are different ways that can be used to remove a weed. अब बेटा सब कुछ हो गया, सब कुछ हो गया। अब हमें क्या करना है बेटा, हार्वेस्टिंग करनी है, है ना, हार्वेस्टिंग करनी है। तो हम हार्वेस्टिंग में बाद में आएँगे। एक छोटा सा टॉपिक मैंने यहाँ पे छोड़ दिया था, पहले वो मैं कंप्लीट करना चाहूंगी, that is crop rotation. तो बेटा क्रॉप रोटेशन एक्चुअली मैन्योर के अंदर ही एक छोटा सा टॉपिक था जो मैंने अभी स्किप किया हुआ था क्योंकि मुझे इरिगेशन आपको पहले पढ़ाना था। तो अब वापस आते हैं क्रॉप रोटेशन में। तो what is crop rotation? So it is the growing of crops or growing of different crops, not crops, it is the growing of different crops at the same field, ठीक है, at the same field subsequently. क्या करेंगे बेटा, हम एक ही फील्ड में हो सकता है दो अलग-अलग सीजन में दो अलग-अलग क्रॉप ग्रो करेंगे। जैसे कि मान लीजिए कि बारिश का टाइम होगा तो हम राइस ग्रो करेंगे, ए let us take an example. फिर बेटा हो सकता है थोड़ा सा, अ, ड्राई सीजन आ गया, विंटर सीजन आ गया, तो वहां पे हम कैबेज की कल्टीवेशन कर लेंगे। तो ऐसे में क्या करेंगे बेटा, हम एक ही जगह पर दो अलग-अलग क्रॉप्स को ग्रो करेंगे। और बेटा इसी को हम क्या कहते हैं, क्रॉप रोटेशन कहते हैं, जिसमें हम क्रॉप को रोटेट करते रहते हैं। लेकिन इस क्रॉप रोटेशन का क्या बेनिफिट्स है, what are the benefits of crop rotation?
Why this is suggested? बिना बेनिफिट्स के तो बेटा इंसान कुछ नहीं करते, या हम अगर कहें मेरिट्स क्या होते हैं क्रॉप रोटेशन के। सो, बेटा बहुत सारे मेरिट्स होते हैं। सबसे पहला जो मेरिट है कि ऑल सीजन बेटा वी कैन ग्रो क्रॉप्स, है ना। यूजुअली क्या होता है, एक सीजन में एक क्रॉप होता है, लेकिन अगर क्रॉप रोटेशन किया गया तो all season one can grow crops. ठंड में भी अलग क्रॉप मिलेगा उसे, सर, और बेटा गर्मियों में अलग क्रॉप मिलेगा। पहला एडवांटेज तो ये हो गया, पैसे ही पैसे, मालदार हो जाएगा वो, है ना। सेकेंड एडवांटेज क्या है बेटा, जो बैड बैक्टीरिया है, जो खराब बैक्टीरिया है, जो बेटा पैथोजेंस है जिससे बीमारियां होती है किसी क्रॉप को, bad bacteria will be eliminated. और सिर्फ बैड बैक्टीरिया ही नहीं, जितने भी हमारे वीड्स है, वीड्स भी बेटा एलिमिनेट हो जाएगा। Weeds will also be eliminated और वी कैन से डिस्ट्रॉय, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट ये होगी कि सॉइल की फर्टिलिटी जो है वो मेंटेन्ड रहेगी, क्योंकि हर प्लांट की बेटा रिक्वायरमेंट अलग-अलग होती है। अगर राइस नाइट्रोजन ज़्यादा मांगता है तो कैबेज क्या करेगा, हो सकता है फास्फोरस ज़्यादा मांगता होगा। तो हर प्लांट की अलग-अलग नीड्स होती है। तो इसके वजह से क्या होगा, जब हम क्रॉप रोटेशन करेंगे बेटा, एक न्यूट्रिएंट की एग्जॉशन नहीं होगी, बल्कि प्लांट क्या करेंगे, अलग-अलग सोर्सेस के ऊपर अपनी डिपेंडेबिलिटी बनाएगी। तो इसके वजह से क्या होगा, soil fertility will be maintained. जब हम बेटा मोनोकल्चर करते हैं, एक ही जगह पर एक ही क्रॉप बहुत सालों तक ग्रो करते हैं, बेचारा सॉइल भी बोर हो जाता है, तो वो भी धीरे-धीरे क्या होता है, डेजर्ट बन जाता है बेटा, वो बंजर जमीन बन जाता है। तो इसीलिए सॉइल फर्टिलिटी को मेंटेन रखने के लिए भी क्रॉप रोटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, छोटा सा टॉपिक था क्रॉप रोटेशन, I guess easy है, सबको समझ में आ गया होगा। यहाँ क्या होता है बेटा, एक ही फील्ड में सब्सिक्वेंटली अलग-अलग क्रॉप्स ग्रो किया जाता है ताकि गंदे बैक्टीरिया मर जाए, वीड्स मर जाए, क्रॉप को बेटा क्या हो, अलग-अलग सीजन्स में ग्रो किया जाए, and next one is that soil fertility को मेंटेन किया जाए। सो, अब हम आएंगे नेक्स्ट टॉपिक पे, दैट इज हार्वेस्टिंग। अब बेटा हार्वेस्टिंग की बात करते हैं तो what is harvesting? It is the cutting of the ripen crops. So what is harvesting? Harvesting is nothing but cutting of the ripen crops, है ना।
जो भी फसल पक जाते हैं, मैच्योर्ड हो जाते हैं, उसको काट के स्टोर हाउसेस में भेज दिया जाता है, घरों में ले आया जाता है। That is called harvesting. In fact बेटा इंडिया में where 80% population depends on agriculture, harvesting is very very essential, बहुत ज़्यादा एसेंशियल है। इनफैक्ट बेटा इंडिया में बहुत सारे हार्वेस्टिंग फेस्टिवल्स भी है, राइट। अगर आप देखोगे अभी अभी बहुत सारे फेस्टिवल्स गए हैं, those were harvesting festivals of India, जैसे कि भोगाली बिहू ऑफ और माघ बिहू ऑफ असम, जैसे कि लोहड़ी, है ना। तो ये सारे क्या है बेटा, ये सारे हार्वेस्टिंग फेस्टिवल्स है जिसमें नए चावल, नए व्हीट बेटा, नए फसल घर लाए जाते हैं और उन्हें ऑफर किया जाता है, राइट, उनकी पूजा की जाती है। So harvesting is also a very very essential process और very very essential step in crop production. बेटा क्रॉप बन गया, प्रॉपर टाइम में उसकी हार्वेस्टिंग नहीं हुई तो वो क्रॉप बेकार हो जाएगी। हो सकता है वो फील्ड में ही खराब हो जाए या बेटा डिले हो गई हार्वेस्टिंग में तो हो सकता है उस क्रॉप में कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म अटैक कर जाए और क्रॉप फेलियर हो जाए। So time of harvesting is also very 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 essential. और हार्वेस्टिंग के बाद क्या होता है, हार्वेस्टिंग के बाद बेटा होता है स्टोरेज, उसको प्रॉपर स्टोर किया जाता है। और स्टोरेज के लिए भी अलग-अलग कंडीशंस होते हैं। जैसे कि बेटा अगर हम बात करें ग्रेन्स की, तो ग्रेन्स की स्टोरेज कैसे होती है, सबसे पहले तो हार्वेस्टिंग होती है, उनको काट के घर लाया जाता है, उसके बाद उनको बेटा सन ड्राइड किया जाता है, सुखाया जाता है उनको जब तक मॉइस्चर कंटेंट 14% ना हो जाए, ठीक है, मॉइस्चर कंटेंट 14% जब तक ना हो जाए ग्रेन में तब तक सुखाया जाता है। After that it is stored in jute bags, ठीक है, कहां पे स्टोर किया जाता है, it is usually stored in jute bags. इसके अलावा बेटा अगर हम फ्रूट्स की बात करें, फ्रूट्स को भी स्टोर किया जाता है, क्योंकि जब हम क्रॉप्स के बारे में बात करते हैं सिर्फ हम ग्रेन्स के बारे में नहीं बात करते हैं। सो, जब बेटा फ्रूट्स के बारे में हम बात करते हैं तो फ्रूट्स को सनड्राई नहीं किया जाता, फ्रूट्स को क्या करते हैं बेटा, फ्रीजर पे डाल दिया जाता है, रेफ्रिजरेटर्स में डाल दिया जाता है। अगेन कुछ फ्रूट्स ऐसे भी होते हैं जिनको रेफ्रिजरेटर में नहीं भी डालते हैं, जैसे कि बनाना, ऐसे फ्रूट्स को रेफ्रिजरेटर में नहीं डालते। So some fruits, specially the fleshy fruits, ठीक है, फ्लैशी फ्रूट्स के बारे में जैसे कि मैंगो वगैरह हो जाता है बेटा, fleshy fruits are stored in freezers, low temperature में बेटा स्टोर किया जाता है। और जो स्टोर हाउसेस है उनकी कंडीशंस भी इंपॉर्टेंट है।
जैसे कि अगर हम देखें बेटा, why the store houses conditions are important. तो सबसे पहले कंडीशंस देख लेते हैं, what are the conditions of store houses, what are the condition of store houses. Number 1, it should be clean. साफ सफाई मेंटेन होनी चाहिए बेटा। अगर साफ सफाई मेंटेन नहीं होगी तो हार्मफुल बैक्टीरिया की ग्रोथ हो जाएगी, सारे के सारे फसल खराब हो जाएंगे, है ना। It should be clean. Number 2, it should be properly ventilated. That means बेटा प्रॉपर वेंटिलेशन, हवा की सर्कुलेशन जरूरी है, और एल्स क्या होगा बेटा, सफोकेशन होगी, ठीक है। वेंटिलेशन नहीं होने के वजह से मॉइस्चर बिल्डअप होगा, तब भी हमारे जो फसल है वो खराब हो जाएंगे स्टोरेज में। ये सारे कंडीशन स्टोर हाउसेस की है, याद रखिए, proper ventilation is necessary. Next number 3 is fumigation. Fumigation क्या है बेटा? फ्यूमिगेशन इज अ प्रोसेस जिसमें हम कुछ केमिकल यूज करते हैं टू एलिमिनेट बैक्टीरियाज, ठीक है, टू एलिमिनेट बैक्टीरिया, फंजाई और we can say micro organism, ठीक है, that is fumigation. Fumigation actually mainly बेटा फंजाई के साथ एसोसिएटेड है। कुछ हमारे हार्मफुल फंजाई है जो क्या करते हैं, फ्रूट्स को सड़ा देती है। तो फ्यूमिगेशन करना टाइम टू टाइम बहुत ज़रूरी है। और बेटा और एक चीज़ हमें याद रखनी है कि जो हमारे स्टोर हाउसेस के सरफेसेस है, surfaces should be dry, should be dry and free from moisture. Moisture उसमें ना हो, क्योंकि मॉइस्चर होने की वजह से क्या हो सकता है, बैक्टीरियल ग्रोथ इंक्रीज हो सकता है, हमारे फसल खराब हो सकते हैं। तो these are some conditions that should be maintained in our store houses. तो बेटा इसी के साथ इस चैप्टर के मेन पॉइंट्स खत्म हो जाते हैं। चैप्टर के एंड में बस कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं कि हम सिर्फ प्लांट के चीज़ों को ही यूज़ नहीं करते हैं, हम एनिमल के प्रोडक्ट्स भी यूज़ करते हैं। So there are some animal products which we use in our day to day life. बहुत ज़्यादा इन डिटेल तो नहीं दिया गया है, बस उनका नाम दिया गया है। तो इसीलिए हमें फिलहाल के लिए बेटा class 8 के सिलेबस के हिसाब से अगर हम देखें, फिलहाल के लिए हमें बस उन प्रोडक्ट्स का नाम याद रखना है। जैसे कि बेटा एनिमल प्रोडक्ट्स में क्या आ सकता है, dairy, that means our milk products, है ना, मिल्क प्रोडक्ट्स आ सकता है।
Egg, which is a very very good source of protein, is an animal product. Meat, which is again a good source of protein, good source of nutrient, comes from animal. बेटा हनी के बारे में बात करें, बहुत न्यूट्रिशियस माना जाता है, it also comes from animal. और बेटा फिश की अगर हम बात करें तो fish are also a very good, very very good source of omega 3 fatty acids, they are very good for our heart health. तो ये सारे के सारे क्या है, एनिमल प्रोडक्ट्स है। But again in our NCERT फिलहाल के लिए ये सारे प्रोडक्ट्स इन डिटेल नहीं दिए गए हैं, सो हम बेटा इनकी डिटेल स्टडी नहीं करेंगे। इसी के साथ बेटा आज का लेक्चर खत्म होता है। Thank you.